नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अशोक रूपनेर है आज हम त्रिभुच के गुणों के बारे में बात करेंगे इस पाठ का पाठ्ठेक्रम श्री सुरेश सुतार जी ने बनाया है जो श्री तुलजा भवानी विद्धाल है सोमाटने पुणे में अध्यापन करते हैं त्रिभुच सरवादिक स्थेर आकार है हम कही जगों पर त्रिभुच देखते हैं निर्मान कारिय में मेज के पैर कुर्सियों के पैर मेज का आकार जैसे कई वस्तों में हम त्रिभुच देखते हैं यदि हमने चौक की मदद से बोर्ड पर त्रिभुच का चितर बनाया और चात्रों को समझाने का प्रयास किया तो वो समझेंगे ही ऐसा नहीं उन्हें अगर हमने कुछ डंडिया दी और त्रिभुच के साथ साथ अन्य आकार भी बनाने के लिए कहे तो अन्तता त्रिभुच सबसे स्थीर आकार क्यों है यहवे अच्छे से समझते है और इस प्रकार से सीखने के बाद वो इसे कभी नहीं भूलेंगे आठवी कक्षा के चातरों को कुछ सरल क्रियाओं के माध्यम से त्रिभुच के गुन भी सिखाए गये आज मैं उन कारियों से आपको परजित कराऊंगा मुख्य बिंदू शुरू करने से पहले मैंने विद्यार्थियों को त्रिभुच की भुजाए त्रिभुच के शिर्ष बिंदू संगमन रेखा संगमन बिंदों की संकल पनाओं को धोराया ताकि उन्हें इस बात की बहतर समझ हो कि मैं उन्हें आगे क्या सिखाने जा रहा हूँ प्रथम था शिर्शलंब पड़ाया इसके लिए छातरों को 5 से 6 के समुहों में वर्गी कृत किया इस कतिविदी के लिए उन, पेपर पिन, फोम का न्यून कों ट्रिभुच, सुई और कैची का इस्तमाल करने वाले है अब ट्रिभुच के शिर्श पर एक छेट करें और इसके माध्यम से उन को रोल करे वहाँ एक पेपर पिन लगाए ताकि उन बाहर न निकले हमें शिर्शलम मिलेगा इस क्रिया ने विद्यार्थियों के लिए यह समझना आसान बना दिया कि एक शिर्शलम क्या होता है फिर उन्होंने समकोण अधिक कों ट्रिभुच के शिर्शलम भी धून निकाले विद्यार्थियों से मैंने कुछ प्रश्ण पूछे ताकि या देखा जा सके कि इस क्रिया के बाद वे कितना समझते है श्रिशलम की परिभाषा से श्रिशलम कैसे खुषते है अधिक कों ट्रिभुच, समकों ट्रिभुच के श्रिशलम कहा होते है इस क्रिया के बाद विद्यार्थियों से पूछा गया कि क्या एक त्रिभुज के तीनों शिर्षलम क्या हम एक ही समय निकाल सकते हैं तीनों प्रकार के त्रिभुजों में शिर्षलम कैसे पतिछेत करते हैं इसका उत्तर खोजने के लिए क्रिया की सहायता से उन्हें लंब केंद्र का परिचय दिया के विद्यार्थियों ने तीनों प्रकार के त्रिभुज के लंब केंद्र धून लिये इसके बाद मैंने उनसे कुछ सवाल पूछे तीनों त्रिभुज में लंब केंद्र कहां आए? लंब केंद्र की परिभाशा कैसे बनाए? फिर अगली गतिविदी की मदद से छातरों को माधिका का मतलब समझाया छातरों ने तीनों त्रिभुज की माधिका धूर निकाले फिर छात्रों से माध्धिका और शिर्षलंब में क्या फरक है यहाँ पूछा गया शिर्षलंब की तरह माध्धिक्या किसी एक बिंदू पर प्रतिछेत करती है क्या दूसरे प्रश्ण का उत्तर जानने के लिए हमने अकली गतिविदी की और यहाँ गुरुत्वय मध्यकेंद्र की परिभाशा बताए फिर छात्रों से पूछा गया कि क्या तीनों त्रिभुज में लंभ केंद्र, बिंदू और गुरुत्वय मध्यकेंद्र समान है या अलग है फिर अगली गतिविदी की मदद से छात्रों को माध्धिका का मतलब समझाए छात्रों ने तीनों त्रिभुजों की माध्धिका धूल निकाली फिर छात्रों से माध्धिका और शिर्षलंब में क्या फरक है यह पूछा गया शिर्ष लंब की तरह माध्धि का किसी एक बिंदू पर प्रतिछेट करती है क्या दूसरे प्रश्ण का उत्तर जानने के लिए हमने अगली गतिविदी की और यहां गुरुत्व मध्यकेंद्र की परिभाशा बताई फिर छातरों से पूछा गया कि क्या तीनों त्रिभुज में लंब केंद्र बिंदू और गुरुत्व मध्यकेंद्र समान है या वे अलग है विद्यार्थ्यों के उत्तर से असपश्ट था कि वे त्रिभुज के गुणों को भली बाती समझ चुके सत्र के अंत में कुछ सवाल पूछ कर विद्यार्थ्यों के आकलन को जांचा किसी दिये गए त्रिभुज का लंब केंद्र और गुरुत्व मध्यकेंद्र स्केल की साहिता से न्यात कीजिए कुरुत्व मध्य केंद्र और लंब केंद्र के साथ साथ शिर्ष लंब और माधिका में क्या फर्ख है यस पष्ट करें कुछ सवाल उन्हें ग्रुहकार्य हितु दिये गए किसी भी त्रिभुच के भुजाओं के लंब विभाजक भी संगामी होते है क्या किसी भी त्रिभुच के कौन विभाजक संगामी होते है यह दिखाए आपके आसपडोस की त्रिभुच चीजों के शिर्ष लंब वो माधिका धून लीजिया गतिविदियों में कक्षा के सभी विद्यार्थियों ने भाग लिया इसलिए सबका ध्यान अध्यान पर केंद्रित था चैतर हमेशा गतिविदियों के माध्यम से सीखने के लिए उच्छुक रहते है आप इन गतिविदियों को कक्षा में जरूर आज माए संपूर्ण पाठियोजना विवरन बॉक्स में प्रदान की गई चैतरों को या गतिविदि पसंद आई या नहीं या हमें जरूर बताईए धन्यवाद